बहुत ही बेहतरीन डिसीजन लिया है mythrimoviemakers की तरफ से, जो SUNNY DEOL की फिल्म आने वाली है उसमें उन लोगों ने randeep hooda को लिया है। randeep hooda के बारे में अगर मैं बात करूँ तो उन्होंने बहुत ही बेहतरीन काम किया था सावरकर जी की मूवी में, और मूवी अच्छी गई थी। वो अपना बजट उसने निकाला था, नेट में भी अच्छा कलेक्शन किया था। It was a hit no doubt, क्योंकि जो बजट था वो कम था। वर्ल्ड वाइड प्लस नेट मिला कि इनफैक्ट नेट में भी उन्होंने अपना बजट क्रॉस किया था। So it was good and उनके लिए भी सही था, अपने दम पे वो फिल्म हिट हुई थी। और रही बात अभी ये जो फिल्म है जो बहुत बड़ी एक्शन आ, बोला जा रहा है, बहुत तगड़ा इन लोगों ने मार्केटिंग भी करने की कोशिश की है जब भी वो फिल्म आएगी। बाय the way आज Happy Birthday to randeephooda बोलना पड़ेगा। बर्थडे के दिन ही आजकल एक मैंने देखा है बहुत सी फिल्मों में ऐसे अनाउंसमेंट की जाती है, और स्पेशली साउथ में तो ऐसा होता ही है। आ, जितना भी आप देखो बड़ी फिल्में हो, बड़े मूवी मेकर वगैरह हो, उनका अनाउंसमेंट और उनके एक्टर्स का, साइड एक्टर्स हो या एक्टर हो, और बोला जा रहा है कि randeep hooda को बड़ा रोल मिला है उस फिल्म में। SUNNY DEOL के साथ जो फिल्म है उसमें बड़ा ही रोल है, छोटा नहीं है, मज़ा आने वाला है। और एक तैयारी इन लोगों ने करी है कि इस फिल्म की मार्केटिंग अच्छी होगी, बहुत तगड़ा बजट लगा के रखा है एंड पैन इंडिया रिलीज़ करने का इनका फुल प्लान है। और मूवी अगर उनके मूवी मेकर्स के बारे में, अगर उनके प्रोड्यूसर्स के बारे में बताऊँ तो भाई वो हमेशा ही तगड़ी फिल्में और तगड़े बजट के लिए जाने जाते हैं और अच्छी मार्केटिंग के लिए जाने जाते हैं। Gadar 2 के वक्त मैं इतना कह सकता हूँ कि मार्केटिंग वार्केटिंग सब कुछ अच्छा हुआ था, स्क्रीन काउंट्स को लेके बहुत इशू हुआ था। वो जी स्टूडियोज़ ने स्क्रीन काउंट्स इतने तगड़े लेने चाहिए थे, इन लोगों ने नहीं लिए थे, वरना वो 600 करोड़ हिंदी में भी जा सकती थी। लेकिन अब क्या करें, तो I hope कि इस बार वैसा नहीं हो। और ये बहुत बड़ी फिल्म है, इसमें कोई शक नहीं है। अगर ये स्टोरी लोगों को जम गई ना भाई, तो फिर आप इसको गदर 3 ही मान के चलो, इतना तगड़ा कलेक्शन हो सकता है। तो ये very good decision according to me. आपको क्या लगता है ये डिसीजन कैसा था, ज़रूर बताइए। Are you excited with this film? Comments में बताना।